आज पुनरुत्थान पर्व के पूर्व तीसरा रविवार है और आज का जो विषय है वो है परमेश्वर का सामर्थ्य पर प्रभु यीशु के कार्यों में प्रकट हुआ। परमेश्वर की सामर्थ्य प्रभु यीशु मसीह के कार्यों में प्रकट हुई। आइए हम प्रार्थना करें। मेरे मुँह के बोल और हमारे हृदय का सोच तेरे सामने ग्रहण योग्य हो। हे यहोवा परमेश्वर, हमारी चट्टान, हमारा उद्धार करने वाले, आमीन। जैसा कि मैंने अभी बताया कि आज हमारी जो थीम है वो है परमेश्वर की सामर्थ प्रभु यीशु के कार्यों में प्रकट हुई। और आज जो हम जो हिस्से में से हम इसको देखेंगे वो है लूका रचित सुसमाचार, उसका ग्यारह बाब और चौदह से चौवालीस, चौदह से अट्ठाईस आयत तक। एक दफ़ा उन्नीस सौ अड़तीस में ऑर्सन वेल, वेल्स नाम के एक व्यक्ति ने लाखों अमेरिकन्स को एकदम से डरा दिया, क्योंकि वो एक रेडियो प्रोग्राम, रेडियो का प्रोग्रामर था और रेडियो पे प्रोग्राम करता था। तो उसने एच जी वेल्स के द्वारा लिखी गई किताब वॉर ऑफ वर्ल्ड को इस तरह से रेडियो पे नरेट किया कि जो सुनने वाले लोग थे उनके उन, उनको सुनकर वो इतने ज़्यादा उससे प्रभावित हुए कि उनको सचमुच में लगने लगा कि जो एलियंस हैं वो सचमुच में हमारे ग्रह पे, हमारी पृथ्वी पर हमला करने वाले हैं और उस हमारे जो मानव जाति है और जो हमारी पृथ्वी है इसको पूरी तरह से उसका नाश करने वाले हैं। और लोग ये जानते थे कि ये काल्पनिक किताब है, काल्पनिक किताब को वो सुना रहे थे, लेकिन लोगों ने फिर भी उस पर विश्वास किया और वो उस उसके नरेशन से इतना घबरा गए। और बाइबल भी हमें क्लियरली बताती है कि जो हमारी जो लड़ाई है वो एक अनदेखी शक्ति के साथ, अनदेखी सामर्थ्य के साथ है, और वो अनदेखी सामर्थ्य भी हम मानव जाति को मिटाना चाहती है। क्योंकि अगर हम इफिसियों छः बाब उसकी बारह आयत में पढ़े तो वहाँ लिखा है, क्योंकि हमारा ये मल्ल युद्ध लहू और मांस से नहीं परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से है और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। तो ये जो शैतान है जिसको हम कह सकते हैं कि हमने आज तक नहीं देखा, वो अनदेखा हमारा दुश्मन है, लेकिन वो हमारे जीवन में, हमारे काम, हमारे बीच में रहकर इस तरह से काम करता है कि वो जो उसका जो एक सीधा जो एम है वो है कि इंसानों को किस तरह से उनका नाश किया जाए। लेकिन ये जो सच्चाई है ना तो हम कई बार इससे डरते हैं और हम इसको, इसके ऊपर शक भी करते हैं और इसको इग्नोर भी करते हैं। और हम में से ऐसे बहुत लोग हमें मिल जाएँगे कि जो इस पे शक करते हैं या इस पर विश्वास नहीं करते हैं और ये कहते हैं कि इसमें कोई सच्चाई नहीं है, या बाइबल को वो कहते हैं इसमें कोई सच्चाई नहीं है। और अगर हम यूहन्ना को भी देखें, पहला यूहन्ना तीन आठ में भी यूहन्ना में बताता है, जो कोई पाप करता है वह शैतान की ओर से है, क्योंकि शैतान आरंभ से ही पाप करता आया है। परमेश्वर का पुत्र इसलिए प्रकट हुआ कि शैतान के कामों को नाश करे।
तो यूहन्ना में बताता है कि जो शैतान है उसका काम यही है कि वो पाप को किस तरह से फैलाए। वो आरंभ से ही पाप करता आया है और वो चाहता है कि जो हम मानव जाति है, जो परमेश्वर ने अपने शक्ल और सूरत पर बनाई और जिसको आदम और हव्वा को उसने वर्गला कर उनसे पाप करवाया, उसी तरह से वो आज हम सबके बीच में रहकर हमसे भी वही काम करवाता है। लेकिन जो परमेश्वर का पुत्र यीशु मसीह है वो इसके कामों का अंत करने आया, नाश करने के लिए आया। और लूका में भी हम देखते हैं कि किस प्रकार से लूका भी हमारे सामने इस बात को यीशु मसीह के पुत्र, परमेश्वर का पुत्र होने के लिए यीशु मसीह को उसको वो अथॉरिटी है और उसके पास वो सामर्थ है, उस चीज़ को इस्टेब्लिश करता है अपने सुसमाचार के द्वारा। और यीशु मसीह की जो सामर्थ है वो हम सब विश्वास करते हैं क्योंकि वो खुद परमेश्वर था, परमेश्वर का पुत्र था, और वो सामर्थ उसको परमेश्वर, जो परमेश्वर की सामर्थ है वो यीशु मसीह के कामों के द्वारा जो उसने धरती पर रहकर किए उसमें वो प्रकट होती है। तो जब हम देखते हैं आज के सुसमाचार पाठ में भी, जिसमें हम देखते हैं कि किस प्रकार से जो यहूदी थे वो आकर यीशु मसीह पर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो दुष्ट आत्माओं को जो निकालता है वो जो बेलज़बूल नामक जो दुष्ट आत्माओं का प्रधान है उसकी सहायता से निकालता है। और आगे यीशु मसीह उनको ये, उनको अलग तरीके से उनको जवाब देते हैं, एक पैरेबल के द्वारा जवाब देते हैं। तो आज हम इसी पर विचार करेंगे। तो जब सबसे पहली चीज़ हम देखते हैं, जो ये आत्मिक युद्ध है ये दो सेनाओं के बीच में हम कह सकते हैं या दो लोगों के बीच में है। एक तरफ यीशु मसीह है और एक तरफ शैतान है। और जो शैतान है वो के बारे में अगर हम देखें, हम वचन में भी पढ़ते हैं कि वो एक, उसको वचन के बारे में ज्ञान था, वो वचन को वो जानता था, क्योंकि जब हम देखते हैं जब वो यीशु मसीह की आजमाइश भी करता है तो वो वहाँ पे भी वो वचन को कोट करता है, क्योंकि वो वचन को इसलिए जानता था क्योंकि वो खुद एक स्वर्गदूत था, लेकिन उसने परमेश्वर के खिलाफ बगावत की और परमेश्वर ने उसको और साथ ही बहुत सी ऐसी दुष्ट आत्माओं को उनको सबको निकाला और वो सारे मिलकर उन्होंने सेना बनाई और जो शैतान था वो उनका सरदार बना। तो जो शैतान है उसको हम वचन में जैसे अलग-अलग नामों से भी हमें जान पड़ता है। बेलज़बूल जो अभी हमने देखा वचन में, बेलज़बूल का जो दुष्ट आत्माओं का प्रधान था उसके नाम से भी हम जानते हैं। और साथ ही साथ हम देखते हैं जो शैतान है उसको हम एक नरकीय फोर्स के नाम से भी, नरकीय सेना के नाम से भी हम जानते हैं, जो इस बात के लिए कमिटेड है कि वो किस तरह से इंसानों का, ह्यूमन रेस का, हम इंसानों का नाश करे, क्योंकि वो हमसे, हमारे को वो पसंद नहीं करता है, हमारे को प्यार नहीं करता है। कई लोगों को लगता है कि शैतान जो है हमारे लिए अच्छा काम करता है, लेकिन वो उसका जो प्लान है वो ये है कि हम जो हम जो इंसानों को जिसको परमेश्वर ने खुद रचा है और अपनी महिमा के लिए उन्होंने अपने आप महिमा के लिए हम इंसानों को बनाया था, वो हम इंसानों के द्वारा वो काम ना हो सके। और जितना हो सके वो हम इंसानों को बर्बाद करे, परमेश्वर से दूर करे और जो परमेश्वर की योजना है उसको वो खराब कर सके कि हम किस प्रकार से परमे, जो इंसानों को परमेश्वर ने बनाया कि वो हम उसकी महिमा करें। और हम, अगर हम पहला यूहन्ना पाँच उन्नीस में पढ़े तो वहाँ लिखा है, हम जानते हैं कि हम परमेश्वर से हैं और संसार, सारा संसार उस दुष्ट के वश में पड़ा है। तो चाहे हम ये जानते हैं कि हम परमेश्वर के हैं, परमेश्वर ने हमें रचा है, लेकिन जो संसार का जो सरदार है, जगत का जो सरदार है, जो यीशु मसीह ने जिसको, जिसका जो नाम दिया, और हम अगर उसको पढ़े पहला पढ़े यूहन्ना बारह इकतीस, चौदह तीस, सोलह ग्यारह, तो उन सब जगह जो यीशु मसीह है वो शैतान को जगत का सरदार करके उसको बता रहे हैं। और हम अगर दूसरा कुरिन्थियों चार चार में पढ़े तो वहाँ पे जो पौलुस है वो उसे संसार का ईश्वर कहता है। तो जो संसार का अधिकारी है, जो संसार का जो सरदार है, उसके वहाँ पे उसको इस यहाँ पे संसार पे पूरा अधिकार है कि वो किस तरह से हम हम इंसानों को वर्गलाए, हम इंसानों को परमेश्वर से दूर करे। लेकिन अगर हमें, हम में परमेश्वर की सामर्थ्य है, हम यीशु मसीह के वचन में हैं, तो हम उससे अपने आप को बचा सकते हैं। तो आज जो वचन में हम पढ़ते हैं कि एक जो गूँगी दुष्ट आत्मा को देखते हैं, यीशु मसीह ने उसको निकाला, तो वो गूँगा जो था वो उसने बोलना आरंभ कर दिया। और अगर हम इसी घटना को मत्ती बारह बाईस में देखें तो वहाँ पे मत्ती जो है वो हमें ये भी बताता है कि वो गूँगा होने के साथ साथ वो अंधा भी था। तो वो जो व्यक्ति था, जब यीशु मसीह ने उसको छुआ और उसको उसको चंगाई दी, तो ना केवल वो बोलने लगा और वो देखने भी लगा। लेकिन हम कई बार हम ये सोचते हैं कि आज हम हम लोगों को ऐसी दृश्य देखने को, ऐसी चीज़ें देखने को हमें बहुत कम मिलती है कि किसी दुष्ट आत्मा ने किसी को गूँगा बना रखा है या किसी को अंधा कर दिया है। तो हम ये सोचते हैं कि शैतान की जो सामर्थ्य है वो कम हो गई है या शैतान जो है वो इतना एक्टिव नहीं रहा हमारे बीच में। लेकिन अगर हम ये देखें कि शैतान जो है वो कई बार ऐसी काम भी करता है जो हमें लगता है कि वो नॉर्मल है, लेकिन वो शैतान उसका उस पर कब्जा होता है कि अगर हम देखें किसी व्यक्ति को कि वो किसी व्यक्ति के जीवन को देखें कि वो बहुत अच्छा जीवन उसका हमें देखने से लग रहा है कि वो बहुत अच्छा जीवन जी रहा है, एक सीधा साधा जीवन जी रहा है और ज़्यादा उसके जीवन में कोई परेशानी नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर हम उसको और ध्यान से देखें तो हम ये देखते हैं कि वो जो व्यक्ति है उसने शायद कभी परमेश्वर से बात ना की हो। हम संसार से बात करते हैं, संसार के हर लोग से हर प्रकार की बात करते हैं, लेकिन हम परमेश्वर से वो व्यक्ति बात नहीं कर रहा है। उसकी ज़ुबान पे कभी प्रार्थना ना करी हो, उसने अपनी ज़ुबान से कभी परमेश्वर की महिमा ना करी हो, तो ये भी एक तरह का गूंगापन है कि हम परमेश्वर की को हम परमेश्वर से हम बात नहीं कर पा रहे हैं, हम उसकी महिमा नहीं कर पा रहे हैं, हम प्रार्थना नहीं कर पा रहे हैं, हम कई बार हम भजन नहीं गाते हैं, तो वो वो भी एक तरह का एक साइन है कि उसने, शैतान ने उस व्यक्ति की जो ज़ुबान है उसको बंद कर रखा है कि ये चाहे वो दुनियावी तरीके से बोल रहा है लेकिन आत्मिक रूप में उसकी ज़ुबान को बंद कर रखा है कि वो परमेश्वर से बात नहीं कर पा रहा है, परमेश्वर से प्रार्थना नहीं कर पा रहा है। और कई बार कई ऐसा होता है कि लोग चर्च के सामने से चले जाते हैं, मसीह लोग, और चर्च में नहीं आते हैं। उन कई बार वो बोलते हैं हमें तो पता ही नहीं लगा है चर्च है या हम चर्च के सामने से निकल गए, क्योंकि उनकी आँखें बंद की हुई होती हैं शैतान ने कि उनको परमेश्वर का घर ना दिखाई दे, अगर दिखाई देगा तो वो अंदर चला जाएगा। तो इसीलिए उनकी आँखें वो बंद कर देता है कि जो वो जो आत्मिक चीज़ें हैं वो नहीं देख पाते हैं। तो इस तरह से शैतान आज काम करता है। चाहे वो हमें कोई लिटरली हम सोचे कोई कोई गूँगा है, बोल नहीं पा रहा है तो वही उसी पे दुष्ट आत्मा है, या कोई अंधा है तो वो देख नहीं पा रहा है तो उसी पे दुष्ट आत्मा ने उसको ऐसा कर रखा है। हम नॉर्मल व्यक्ति को भी अगर हम देखें, जो हमें देखने से सही लगेगा, एक नॉर्मल व्यक्ति, एक अच्छा जीवन जीने वाला, लेकिन वो परमेश्वर से दूर होगा तो उसको शैतान का उसके ऊपर कब्जा है। और कोलोसियन एक तेरह में पढ़े तो उसमें लिखा है, उसमें उसने हमें अंधकार के वश से छुड़ाकर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश करवाया। तो जब हम यीशु मसीह को वो प्यार करते हैं, यीशु मसीह के वचन को सुनते हैं और यीशु मसीह को अपना जीवन सौंपते हैं, तो वो हमें अंधकार से छुड़ाकर, शैतान से छुड़ाकर हमें परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करवाएगा। तो जो दो, जैसे मैंने पहले कहा कि पहले पॉइंट में कि दो सेनाएँ आमने सामने हैं और उनके बीच में जो स्पिरिचुअल युद्ध चल रहा है, तो हम किसकी तरफ है ये हमें देखना है। दूसरी चीज़ हम इसमें देखते हैं कि यीशु मसीह के पास वो सामर्थ है जो परमेश्वर के द्वारा उसको मिलती है, या जो परमेश्वर में की सामर्थ जो यीशु मसीह में होकर कार्य करती है, कि उसका अधिकार शैतान की शक्तियों पर है, शैतान की शक्तियों के ऊपर है उसकी जो पावर है। जब ये उन दिनों में जब यीशु मसीह के टाइम में भी जो जूइश लोग थे वो दुष्ट आत्माओं को निकालते थे और उनके तरीके कई बार कुछ अलग तरीके की पोजीशन में खड़े होकर या बैठकर वो ऐसा काम करते थे, या कुछ ऐसे हम कह सकते हैं कि झाड़ फुहार करके या जादू टोना के तरीके से वो उसको दुष्ट आत्माएँ निकालने की कोशिश करते थे। सब कई बार वो उनको उसमें कामयाबी मिल जाती थी और कई और बहुत बार वो ऐसा नहीं कर पाते थे। पर पर हम यीशु मसीह को देखें, जब वो दुष्ट आत्माओं को निकालता था तो वो कुछ वो ऐसा साइन नहीं करता था कि हाथ उठाया और ये कर, कुछ ऐसा जादू सा कर इशारा किया या कुछ, वो सिर्फ बोलता था और जो दुष्ट आत्माएँ थी वो उसका कहना मानती थी। यीशु मसीह सिर्फ उनको निकलने के लिए बोलता था और वो तुरंत उसमें से होकर निकल चली जाती थी। तो जब हम देखते हैं कि यीशु मसीह को किसी चीज़ का के कोई सबूत देने की ज़रूरत नहीं थी और वो सिर्फ बोलकर या सिंपल सा बोलकर या प्रार्थना कर कर वो अपने परमेश्वर की सामर्थ्य को वो प्रकट करता था, वो तो वो जो चीज़ चीज़ थी वो उन लोगों को वो उसमें उनको वो परमेश्वर के काम नहीं दिखाई दिए, या उन्होंने इस ये, ये जान करके इसमें कितनी सामर्थ्य है कि ये सिर्फ बोलकर दुष्ट आत्माओं को निकालता है, तो उन्होंने उसके ऊपर उल्टा इल्जाम लगा दिया कि ये बेलजबूल के सहायता से दुष्ट आत्मा को निकालता है। तो जब यीशु मसीह ने ये बात सुनी, और फिर हम तीसरा वो देखते हैं कि जो तीसरा पॉइंट हम यहाँ पे देखते हैं कि हम या तो यीशु मसीह की साइड हो सकते हैं या शैतान की साइड, हमें एक साइड लेनी होगी। यहाँ पे हम देखते हैं ग्यारह बाप ग्यारह बाप की तेईसवीं आयत में यीशु मसीह कहता है, कहते हैं तेईसवीं आयत में, जो कोई मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में है, और जो मेरे साथ नहीं बटोरता वह बिखेरता है। तो यीशु मसीह साफ कह रहे हैं कि जो कोई मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में है। तो यानी कि वो बीच का रास्ता कोई नहीं है। न्यूट्रल होकर हम सोचे अपने जीवन जी ले, ना हम शैतान की तरफ हम बोले कि हम ना मैं शैतान के पीछे हूँ ना मैं यीशु मसीह को मानता हूँ, मैं तो बीच में हूँ और अपना जीवन ऐसे ही जीऊँगा। तो ऐसा बीच का रास्ता कोई नहीं है, या तो हम यीशु मसीह के साथ हैं या हम यीशु मसीह के खिलाफ हैं, क्योंकि यीशु मसीह खुद बोल रहा है जो मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में है। तो हम अगर ये कहते हैं कि हम शैतान के साथ भी नहीं है और यीशु मसीह के साथ भी नहीं है, तो हम बेसिकली शैतान के साथ ही हैं, क्योंकि यीशु मसीह हमें साफ बता रहे हैं। और एक अगर हम यीशु मसीह के कमिटेड फॉलोअर हैं तो हम शैतान को हम नहीं, हमारे जीवन कोई काम होगा, और अगर हम शैतान के फॉलोअर हैं तो यीशु मसीह का हमारे जीवन में कोई काम नहीं होगा। हमें एक स्वामी का सेवक होके रख रहना है। हम ये नहीं सोच सकते कि हम दो नाव पे पैर रखकर चले कि हम यीशु मसीह को भी खुश करें और शैतान को भी खुश करें, वो ऑप्शन हमारे पास नहीं है। और ये बात साफ-साफ यीशु मसीह हमें बता देते हैं। और उसके बाद वो एक दृष्टांत भी बताते हैं 24 से 26 आयत में कि जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य से निकल जाती है तो वह सूखी जगह पर में विश्राम ढूंढती फिरती है, और जब नहीं पाती है तो वह कहती है, मैं अपने उसी घर में जहाँ से निकली थी लौट जाऊंगी, और आकर उसे झाड़ा बुहारा और सजा सजाया पाती है। तब वह वहाँ तब वह जाकर अपने से बुरी सात और आत्माओं को अपने साथ ले आती है, और वह उसमें बैठकर वास करती हैं, और उस मनुष्य की पिछली दशा दशा पहले से भी बुरी हो जाती है। तो जब हम ये सोचते हैं कि अगर हम यीशु मसीह के साथ नहीं है, और हम कई बार होता है कि हम लोग कई बार अपनी सामर्थ्य पे भरोसा कर लेते हैं, और कई बार हम दूसरे व्यक्ति पर भरोसा करते हैं, और कई बार हमें लोग बहला देते हैं, हमारा हमारे को हमारा जो हमें भटका देते हैं, तो वो वो हमारे लिए हानिकारक होता है, क्योंकि हम दूसरों पर भरोसा कर कर ऐसे कामों में लग जाते हैं क्या जो अगर हमारे अगर हम यहाँ दुष्ट आत्मा का ही देखें, अगर किसी व्यक्ति में दुष्ट आत्मा है और वो चर्च छोड़कर, प्रार्थना को छोड़कर वो किसी और जगह चला जाए, किसी मौलवी के पास, किसी पंडित के पास, किसी तांत्रिक के पास आत्मा निकालने के लिए, तो थोड़े समय के लिए तो उसको शायद आराम मिल जाएगा, उसको लगेगा कि मुझे हाँ मेरे अंदर से निकल गई है। लेकिन जब वो निकल जाती है तो तब वो दूसरी, जब उनको और जगह नहीं मिलती तब वो सोचती है कि मैं अपने वहीं पे वापस चलूं, और वो अकेले वापस नहीं आती और ज़्यादा दुष्ट आत्माओं को लेकर, अपने से भी ज़्यादा सामर्थ्य दुष्ट आत्माओं को लेकर वो उसके, उस व्यक्ति में वापस आ जाती हैं। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं, हम ये नहीं कह सकते कि हम यीशु मसीह के साथ नहीं हैं या हम यीशु मसीह के साथ भी हैं और हम अपने दूसरी जगह पे भी हम अपने आप को आजमा सकते हैं। कई लोग क्रिश्चियन होकर भी अपने जीवन के जो मुश्किलें हैं उनका हल ढूंढने के लिए और जगह चले जाते हैं और लोगों के पास चले जाते हैं। तो वो, वो हमें नहीं करना है, वो हमें उस, उसमें हमें नहीं पड़ना है, क्योंकि हमारा जो परमेश्वर है, हमारा जो यीशु मसीह है, वो, वो खुद इतना सामर्थी है कि हमें इन चीज़ों से हम अपने आप को निकाल सकते हैं। और जब हम देखते हैं कि जब हमारे जीवन में कोई ज़रूरत होती है तो अगर हम यीशु मसीह और उसके सुसमाचार पर, उसकी बातों पर हम अगर भरोसा नहीं करते हैं तो जो हमें बाहर से जो हेल्प मिलती है वो हमेशा के लिए नहीं होती है। और जो हमारे अंदर जो कई बार हम बीमार से चंगा हो जाते हैं अगर हम कहीं और चले जाते हैं, लेकिन वो थोड़े दिन की टेम्परेरी हमें रिलीफ मिलती है, वो हमें हमेशा की उसकी रिलीफ नहीं मिलती है जो हमें यीशु मसीह के द्वारा मिल सकती है, जो हमें यीशु मसीह के पीछे चल सकती है और चल के मिल सकती है। और लोग हमें भटकाने के लिए शैतान अलग-अलग तरीके अपनाता है, अलग-अलग लोगों को हमारे पास भेजता है कि हम जो सच वचन में जो सच्चाई है, जो हमें परमेश्वर के बारे में बताती है, जो हमें यीशु मसीह के बारे में बताती है, हम उनसे भटक जाएं। जैसे कि हमें पिछले हफ्ते पादरी साहब ने भी बताया कि कई लोग आके कहते हैं कि बाइबल मत पढ़ो, बुक ऑफ मॉर्मन, मॉर्मन पढ़ो, या कई प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल बताते हैं कि अगर आपके पास एक घर है तो आपको दो घर मिल जाएंगे, एक कार है तो और अच्छी कार मिल जाएगी। तो वो इस तरीके से वो हमें वचन से भटकाते हैं, वो हमें वचन, वचन को तोड़ मरोड़ कर बताते हैं या हमें सही रास्ते को नहीं बताते हैं। तो हमें अपने आप को परमेश्वर को समर्पित करना है, हमें अपने आप को ये देखना है कि हम किसकी तरफ हैं, हम या हमें ये निर्णय हमें खुद लेना है। एक पर एक दफ़ा एक जो ने, नेवी का ऑफिसर था, वो अपना शिप लेकर वो समुंदर में गया हुआ था और 700 मील वो अंदर था समुंदर के। तभी उसको एक अपने हेड ऑफिस से एक मैसेज मिला, वहाँ लिखा था कि हमारे देश में बगावत हो गई है और तुम कौन सी साइड हो।
तो वो ऐसी जगह पे था कि वो कैसे वो अपने आप को बताता कि मैं कौन सी साइड हूँ। लेकिन हमारे पास खुला एग्जाम्पल है, हमारे पास वचन है, हमारे पास वचन की सा, पर, सारी सच्चाई है, हमारे पास शैतान की सच्चाई है। बस हमें निर्णय लेना है कि हम किस साइड हैं। अगर हम ये कहते हैं कि यीशु मसीह गलत थे, झूठ, झूठे थे, तो इसका मतलब है कि हम, तो वो जो यीशु मसीह थे वो परमेश्वर की ब्लेस्फेमी के, के, के हकदार थे, उन्होंने उसके उसके खिलाफत की परमेश्वर की। लेकिन अगर हम कहते हैं कि यीशु मसीह सच्चा था और यीशु मसीह जो कहा, जो उसने करा वो सच्चाई थी, अगर हम ये क्लेम करते हैं तो हम ये भी क्लेम करते हैं कि वो सचमुच में परमेश्वर का पुत्र था और उस यीशु मसीह ने हमारे लिए ये चॉइस छोड़ी है कि हम क्या सोचते हैं कि हम क्या हम शैतान की सामर्थ्य पे ज़्यादा भरोसा करते हैं और जो शैतान के काम है उनमें हमारा ज़्यादा भरोसा है। ये शैतान ने हमें गूंगा कर रखा है, अंधा कर रखा है कि हम वचन को पढ़ते हुए भी हम उसको नहीं पढ़ पा रहे हैं, वचन को सुनते हुए भी हम नहीं सुन पा रहे हैं, वचन को जानते हुए भी हम नहीं बोल पा रहे हैं, या फिर हम सचमुच में यीशु मसीह के साथ हैं और हम उसकी सामर्थ्य में होकर उसके कामों को कर रहे हैं, हमारा जीवन में परिवर्तन आया है या हमारा जीवन परिवर्तित हो गया है और हमारे जीवन को देखकर और लोग उसको परिवर्तित कर रहे हैं, अपने आप को परमेश्वर की नज़दीकी में ला रहे हैं। तो वो चॉइस परमेश्वर ने हमारे ऊपर छोड़ी है कि हम कौन सी साइड हैं। हम बीच में नहीं चल सकते, हम ये नहीं सोच के चल सकते कि ना मैं इधर इधर जाऊं ना मैं उधर जाऊं, मैं बीच में होकर अपने आप को बचा लूँगा। ये हमारे पास ऑप्शन नहीं है। या तो हम यीशु मसीह के साथ हैं या ये हम यीशु मसीह के खिलाफ हैं। ये निर्णय हम सबको लेना है और ये निर्णय हमें जल्दी लेना है, क्योंकि हम सब ये विश्वास करते हैं कि जल्द ही यीशु मसीह आने वाला है और हमारा न्याय होगा। तो उस न्याय से पहले हमें अपने आप को एक तरफ लेके जाना है, एक कि हमें अगर हम सचमुच में परमेश्वर के जन हैं और परमेश्वर के पीछे चलना चाहते हैं तो हमें आज से ही अपने उस जर्नी को शुरू करना होगा और परमेश्वर की सामर्थ्य में आगे बढ़ना होगा। ये हम प्रार्थना करें। हे पिता परमेश्वर, धन्यवाद करता हूँ आज के वचन के लिए, धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर के आज फिर से आपने हमें मौका दिया कि हम आपके ना केवल वचन को पढ़े, उसको सुने और अपने जीवन में ग्रहण करें। तो हम सब के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर के हमें भी ये मन दीजिए कि हम भी एक मन होकर परमेश्वर आपके पीछे चल सकें, परमेश्वर आपके कामों को कर सके और अपने जीवन को आपको समर्पित कर सके परमेश्वर। तो हम सबके साथ होइए, अपनी अगुवाई हमें दीजिए, अपने ज्ञान में, अपने वचन में और आगे बढ़ाइए और हमारे जीवनों को अपने कामों के लिए इस्तेमाल कीजिए। ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।